Welcome to my sports YouTube channel. खुशामदीद कहते हैं, मैं मेरे साथ मौजूद है सऊद। बात करेंगे pakistan की cricket में मचने जा रही हलचल, रेस्ट दिया जाएगा बाबर आजम और रिजवान को, न्यू कप्तान भी अनाउंस हमारे शाहीन शाह होने वाले हैं, उस पर बात करेंगे। और बात करेंगे क्या इंडिया डब्ल्यू टी सी के फाइनल से बाहर हो सकता है, जो कंडीशन बन रही है इंडिया की उस पर बात करेंगे। और लास्ट में बात करेंगे I P L की टिकट्स को लेके कितनी हैवी अमाउंट है पाकिस्तानी पैसों में, उस पर बात करेंगे। उससे पहले cricketsecrickettak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो पोस्ट का नोटिफिकेशन आप तक आ जाए।
देखोगे तो जरूर cricketsecrickettak सब्सक्राइब लाजमी करें।
आपकी सब्सक्रिप्शन हमारी मोटिवेशन।
बिल्कुल।
तो सऊद क्या कहते हो, जो खबर निकल कर आ रही है pakistan cricket बोर्ड से?
देखो फराज, खबरें तो बात की कहानी है, लेकिन जो ये हो रहा है ना, मैं समझता हूँ कि सही भी हो रहा है, गलत भी हो रहा है। फिलहाल फराज बात इतनी सी है कि आपने बाबर आजम को बाहर करने का फैसला कर लिया है, ठीक है। आपने जो afghanistan सीरीज है बाबर आजम को आपने बाहर करना है, उसके बाद आपने रिजवान पे भी फोकस किया जा रहा है, और उसके बाद आप शाहीन शाह अफरीदी को नया कैप्टन ला रहे हैं, जो कि मैं समझता हूँ एक अच्छी बात है। आप एक ही कैप्टन पे नहीं चल सकते, एक ही कैप्टन पे।
बिल्कुल हकीकत बात है, आपको तैयार करने पड़ेंगे।
देखो एक बात बताऊं, बाबर आजम एक वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, अगर इसको डायरेक्ट हटाते हैं ना हम कैप्टनसी से तो इसकी थू-थू है।
बिल्कुल।
जिस तरह रोहित शर्मा को टी ट्वेंटी से फारिग किया है ना इंडिया ने, तो पाकिस्तानी भी यही सियासत कर रहा है, पीआसी भी पी सी बी यही सियासत करना चाह रहा है कि शाहीन शाह को हम लाए, आहिस्ता आहिस्ता करके आहिस्ता आहिस्ता करके बाबर आजम को कैप्टनसी से काटे, क्योंकि रोहित शर्मा की तो उम्र हो गई है वहां।
देखिए बात पता है क्या है, अब तक की जो इनिशियल रिपोर्ट आ रही है, रिपोर्ट हुई आ रही है कि बाबर आजम कंसिस्टेंट खेलते हुए आ रहे हैं, रिजवान कंसिस्टेंट खेलते हुए आ रहे हैं, शाहीन शाह अफरीदी अभी लंबे ब्रेक के बाद I P S L खेल रहे हैं, तो वो शादाब खान टेस्ट क्रिकेट खेलते नहीं है और बाप
और शादाब खान की फिंगर जो फ्रैक्चर हुई है उसकी वजह से वो भी नहीं हो सकते
मे बी अब उसके अलावा नए लड़कों को चांस दिया जाएगा। अब यहाँ पे जो कहानी खराब निकल कर आ रही है वो कहानी निकल कर आ रही है रिजवान की। अभी तक बाबर आजम के हवाले से कोई अपडेट नहीं आई कि वो रेस्ट लेंगे या नहीं, पर यहाँ पे रिजवान निकल कर आ गए कि भाई मुझे कोई रेस्ट नहीं करना, मैं खेलना चाहता हूँ।
या नहीं लेंगे। मुझे कोई रेस्ट नहीं करना, मुझे मत बताओ, मैं रेस्ट नहीं करूंगा, मैं मेके नहीं जाऊंगी। ये बात कर दी है मोहम्मद रिजवान ने कि मैं क्रिकेट से रेस्ट नहीं लेने वाला, नहीं लेने वाला। मैंने क्रिकेट खेलनी है क्योंकि मुझे डर है कि अगर मुझसे अच्छा किसी ने कर दिया तो मेरी जगह हमेशा के लिए चली ना जाए। उनको ये डर है मैं मर भी रहूंगा तो खेलता रहूंगा, खेलता रहूंगा, अपने लिए खेलूंगा, pakistan के लिए नहीं खेलूंगा। अगर आप pakistan के लिए खेलते तो आप रेस्ट के लिए तैयार हो जाते हैं और अपने यंगस्टर को, अपने छोटों को, अपने जूनियर को आप चांस देते हैं।
यार सऊद अगर रिजवान को रखते हैं तो साइम अयूब और हारिस का नंबर सेक्रीफाइस हो जाएगा। और मेरी नज़र में afghanistan के खिलाफ कोई इतनी बड़ी सीरीज नहीं है कि हम अपना फुल स्ट्रेंथ स्क्वाड भेज दें।
देखो
ठीक है, बाबर आजम को रेस्ट दो, मैं तो कह रहा था कि आप शादाब को भी रेस्ट दें, अगर शादाब की फिंगर में लगी हुई है तो आप शादाब को भी रेस्ट दे दें।
देखो मेरी बात सुनो फराज, बाबर आजम को रेस्ट देना एक अच्छी बात है, काफ़ी अरसे से देखो उन्होंने रेस्ट नहीं किया, उनको भी रेस्ट मिलना चाहिए, फैमिली के साथ टाइम गुजारना चाहिए।
बिल्कुल।
आपकी जो होम सीरीज है उस पर आप फोकस करें। हाँ, अगर आप शाहीन शाह को मौका दे रहे हो, शाहीन शाह सीरीज जीत जाते तो उम्मीद करता हूँ कि आप जो न्यूजीलैंड सीरीज है उसमें भी आप शाहीन शाह को ही रखो। देखो ये एक तरीका है, अंदर की बात सामने आ रही है कि शाहीन शाह अगर इस सीरीज में कामयाब हो गए ना तो उनको परमानेंट बनाने का फैसला करेगी पी सी बी। अंदर की बात आपको बता रहा हूँ, बाबर आजम एक वर्ल्ड क्लास प्लेयर है, उनको ऐसे नहीं हटा सकते आप।
पर मैं आपको बता दूं, अगर इस तरीके की सेटिंग हुई ना, इंडिया का मामला अलग है, पाकिस्तान का मामला अलग है। शाहीन शाह भी कप्तानी नहीं लेंगे इसे, ये मैं आपको बता दूं, क्योंकि शाहीन शाह, रिजवान और बाबर, इनकी बॉन्डिंग ऐसी है कि नहीं यार, ये लोग एक दूसरे के कवर में कभी भी छुरा नहीं घोपेंगे।
देखो एक बात याद रखना, कोई ले ना ले, पी सी बी जो चाहेगा वही होगा, चीफ सिलेक्टर जो चाहेगा वही होगा, ठीक है।
ये बात तो हकीकत है कि पी सी बी बहुत पावरफुल है,
पी सी बी से पावरफुल कोई नहीं है, क्योंकि पी सी बी इनको मोटी मोटी रकमें दे रही है हर हर महीने, तो ये बात आप छोड़ दो कि ये मसला है। और एक बात हमेशा याद रखना, तरक्की किसको बुरी लगती है, ये बात छोड़ दो।
किसी को बुरी नहीं लगती,
अगर सगा भाई भी है ना तो आपको अगर मिलती है तो आप लोगे, क्योंकि तरक्की किसी को बुरी नहीं लगती। बेशक मैं ये कह सकता हूँ कि शाहीन शाह की कैप्टनसी में बाबर आजम सिक्योर है और रिजवान भी सिक्योर है, ये बात आपको मैं बता दूँ।
ये बात हकीकत है, कोई इसमें तो कोई मसला नहीं है।
अच्छा,
देखिए ये हमारी टीम ऐसी है कि किसी खिलाड़ी को किसी खिलाड़ी से खतरा नहीं है।
अब सिनेरियो पता है क्या बन रहा है, अगर आपके बाबर रिजवान रेस्ट नहीं करते ना तो बेचारे आपके जो यंग टैलेंट है साइम अयूब और हारिस, इनका नंबर कोई एक ही खेलेगा,
साइम हारिस एक ही खेलेगा और एक बाहर बैठ के पानी पिलाएगा।
पानी पिलाएगा।
अगर बाबर और रिजवान दोनों को रेस्ट दिया जाता है तो हमारे पास ओपनिंग में डिफरेंट आइडियाज होंगे। आप बेशक शान या साइम अयूब से ओपनिंग करवा,
शान की तो चांस ही नहीं है। अब आप फखर आ गई है ना, आप फखर को करवाओगे, शान तो नहीं आता।
तो अभी अभी देख देखें शान को ड्रॉप नहीं करेंगे ये, मैं आपको इतना बता दूं। शान स्क्वाड में जरूर होंगे, फखर भी आ जाए स्क्वाड में, फखर और साइम अयूब ओपनर, फिर जो सेकंड नंबर पे आएंगे वो आएंगे हारिस। अगर फखर स्क्वाड में नहीं होते तो शान मसूद ओपनिंग करेंगे और साइम अयूब उसके साथ पार्टनर होंगे।
अच्छा एक बात बताओ, फखर स्काउट में क्यों नहीं होगा?
फखर होंगे, लाजमी होंगे।
आप बोलो ना नहीं हो।
पर देखें, मैं आपको pakistan cricket बोर्ड की जो मेंटेलिटी है वो शान मसूद को ड्रॉप नहीं करेंगे।
अच्छा एक बात बताओ, एक मिनट, आप एक बात बताओ, शान मकसूद को क्यों ड्रॉप नहीं करेंगे? क्या परफॉर्मेंस होंगी पी एस एल बताओ तो।
यार जब मैं बता रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ, बात को समझना, वनडे में जीरो परफॉर्मेंस के होने के बावजूद उसको वाइस कप्तान बना दिया, फिर मानते हो आप, मानते हो ना?
सही है, सही है, आगे
टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में शान मसूद को पूरे के पूरे मैचेस खिलाए, ग्रुप खिलाया, सेमीफाइनल खिलाया, फाइनल खिलाया, खिलाया है ना।
ठीक है, ठीक है, सही है।
तो यहाँ पे तो अभी पी एस एल में उनकी परफॉर्मेंस इवन स्टीवन है, अच्छी भी और बुरी भी है ना। आप अच्छी बोलोगे ना बुरी बोलोगे, मिलती जुलती परफॉर्मेंस है।
चलो आप कह रहे हो कि
तो पी सी बी के अंदर जो शान मसूद की पर्ची है वो सबसे बड़ी पर्ची है भाई।
आप लिख कर ले लो, शान मकसूद आपके स्क्वाड में ही नहीं होंगे। आप इतनी बड़ी बात कह रहा हूँ, यहाँ बैठ के कह रहा हूँ, शान मकसूद आपको स्क्वाड में ही नजर नहीं आएंगे, क्योंकि उस वक्त बाबर आजम से इनकी कुछ और थी, अब बाबर आजम से कुछ और है।
चले
अब अंदर की बातें शायद आपको मैं बता रहा था जब हम जुम्मा पढ़ के आए थे कि फराज अंदर की बातें यही है निकल कर आ रही है, आप फिर वही बातें कर रहे हो बच्चों वाली।
देखो, बात पता क्या है, शान मसूद ने क्या जवाब दिया था कि बाबर आजम के लिए हम जान भी दे सकते हैं। वो एक सियासी बयान हो कुछ भी हो, अब वो देखना पड़ेगा कि जब स्क्वाड आएगा वो तो तभी पता चलेगा।
बेशक देने दो यार, छोड़ दो, क्योंकि मेरी बात याद रखो, शान मकसूद से अच्छा अच्छा करके दिखा रहे लोग, तो शान मकसूद की जगह बनती ही नहीं है टी ट्वेंटी में।
ये बात तो हकीकत है
आप वनडे में बेशक आप रख लो, ट्राई कर लो,
यार। सऊद, आप जो कह रहे हो ना कि मैं उससे हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूँ, पर मैं जो pakistan cricket का माजी और फ्यूचर देख रहा हूँ ना, उसमें यही होता है। अजहर अली कहीं भी टीम में नहीं थे, मिसबाह उल हक की सिफारिश पर उनको वनडे टीम में लाया गया और कप्तान बना के लाया गया, तो ये होता रहता है।
वो छोड़ दो यार, आप पहले की बात छोड़ दो, अब की बात करो। पहले बहुत कुछ हुआ है।
चलो चलो आप देख लेना, ऐसे ही होगा।
अब मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ कि बाबर आजम कभी भी नहीं चाहेगा कि शान मकसूद टी ट्वेंटी में आए।
चलो आप देखते हैं, कुछ ही दिनों में स्क्वाड अनाउंस हो जाएगा, वो भी सबके सामने आ जाएगा।
एक हफ्ता, एक हफ्ता
बिल्कुल। सो जो नेक्स्ट खबर आ रही है वो आ रही है India versus Australia fourth test, जो कि ऑस्ट्रेलिया की फुली डोमिनेशन नजर आ रही है।
देखो, ऑस्ट्रेलिया की डोमिनेशन नजर आ रही है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की एक सियासत भी नजर आ रही है। ऑस्ट्रेलियन ने फराज एक बात बताओ, जब भी अपने मुल्क में क्रिकेट खेलते थे इन्होंने पूरे नब्बे ओवर खेले और दो सौ पचपन रन बनाए और चार विकेट पे।
बिल्कुल
कभी ऐसा हुआ है?
दाल में कुछ काला लग रहा है बाबू भैया।
दाल में काला क्यों है? देखो ये चार सौ रन बनाती है एक दिन में, चार तीन सौ नब्बे, तीन सौ पचासी, तीन सौ अस्सी, चार सौ, चार सौ दस ये बनाती है, साढ़े तीन सौ से ऊपर ही बनाती है।
बिल्कुल बिल्कुल
वो टीम जिसकी विकेट नहीं गिरी वो एक दिन में दो सौ पचपन रन बना रही है, तो मतलब क्लियर ये आज उनके नेथन लॉयन आके और कौन थे वो जो रोक रोक के सड़ा दिया था, वो उस्मान ख्वाजा तो शुरू से करा, एंड में उनके बॉलर रोक रहे, जो उनके बॉलर भी नहीं रोकते थे, बाउंड्री की ट्राई लेते थे।
सड़ा दिया था उस्मान ख्वाजा।
आज उन्होंने चार सौ अस्सी रन बनाए और वो तो खैर आउट होना ही था, अश्विन की इतनी प्यारी बॉलिंग पे तो आउट होना ही था। लेकिन फरहाद बात यह है कि वो ऑस्ट्रेलियन डरते टेस्ट क्रिकेट में,
देखें ऑस्ट्रेलिया, मैं आपको बता दूं, ऑस्ट्रेलियन ने आज अपने पैरों पे खुद खिलाड़ी मारी है, जो उन्होंने स्लो स्लो खेला है ना, अगर वो तेज खेलते तेज खेलते ज्यादा रन बना के इंडिया को ज्यादा जल्दी देते और इंडिया को कम से कम बीस पच्चीस ओवर देते ना, तो वो इंडिया को टेस्ट कर सकते थे। वो इन्होंने इंडिया को फायदा पहुंचाया, चार सौ अस्सी रन बना के इंडिया जीत भी सकता है। इंडिया दो हज़ार सोलह में बेंगलोर में ऑस्ट्रेलिया ने पहली इनिंग में चार सौ से अबव रन बनाए थे, फिर भी इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त दे दी थी। तो यहाँ पे अभी ऑस्ट्रेलिया सिक्योर नहीं है, इंडिया को अपने इंडिया में हराना बहुत मुश्किल काम है।
बहुत बड़ी बात है।
पर आ, आज जो मैच में मुझे लगा ना कि ऑस्ट्रेलिया डिफेंसिव गया हुआ था, उनका माइंडसेट में भी देखें ड्रॉ करवाने में उनको नुकसान है, अगर ड्रॉ होता है ये मैच तो वो हार जाएंगे, पर जो उनकी मेंटेलिटी नजर आ रही थी ना तो वो डिफेंसिव थी आज।
देखो मैं बता रहा हूँ ना, ऑस्ट्रेलिया हंड्रेड परसेंट चाह रहा है कि ये मैच ड्रॉ हो, क्योंकि उनको पता है अगर हम जीतने की तरफ जाते तो काम खराब हो, हो सकता है हमारा, हम जल्दी आउट हो जाएंगे और फिर हम इंडिया को जल्दी आउट नहीं कर पाएंगे, तो वो ड्रॉ की तरफ जा रहा है।
बिल्कुल
उनके पास एक बैटिंग है। अब ये जो है ना साढ़े तीन दिन चाहेगा कि इंडिया खेले, अब कल का पूरा दिन खेले, परसों का आधा दिन खेले। अब ये यही चाहेंगे कि इंडिया खेलता रहे, या जल्दी आउट हो जाए या अगर नहीं होते तो खेले।
देखें, ऑस्ट्रेलिया को डर है कि फाइनल में ना आ जाए।
अच्छा, ऑस्ट्रेलिया फाइनल में ना आ जाए, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया को ये डर है अगर फाइनल में आ गए तो दी ओवल के ग्राउंड में जो हाल होगा ऑस्ट्रेलिया का वो देखने वाला होगा, क्योंकि इंडिया का रिकॉर्ड अच्छा है।
बिल्कुल
इंडिया ही फंसती है इनके हलक में टेस्ट क्रिकेट में, बाकी वर्ल्ड की कोई सी भी टीम इनके हलक में नहीं फंसती, चाहे वो इंग्लैंड भी हो, ऑस्ट्रेलिया जाके हारती है। लेकिन इंग्लैंड को इंग्लैंड में हराना मुश्किल है, लेकिन यहाँ इंग्लैंड नहीं है, इंडिया फंसती है हर जगह इनके।
बिल्कुल सऊद उस्मान ख्वाजा पे मैं बात करूंगा यार, कितनी गंदी बैटिंग, बेशक एक सौ अस्सी रन बनाए हैं पर ये जस्टिफाई नहीं होता चार सौ बाईस बॉलों पे।
तो जब दाल में ही कुछ काला है मेरी जान, तो बात ही समझ लो ना, वो ड्रॉ की तरफ जा रहे हैं,
कुछ काला है तो ऐसा ही होगा। पर यार यहाँ पे तारीफ करूंगा मैं अश्विन की, क्या उस बंदे ने बॉलिंग करी है यार, उम्र बढ़ रही है उस बंदे की, पर उस बंदे की परफॉर्मेंस कम नहीं हो रही। आज भी छह विकेटें उड़ा दी इस बंदे ने।
कम नहीं हो रही। छह विकेट जद्दू और ये कमाल कर रहे हैं इंडिया के लिए। अगर ये दोनों नहीं हुए ना फराज, ये जिस दिन दोनों रिटायर हो गए उस दिन देखना पड़ेगा कि टेस्ट क्रिकेट में क्या पोजीशन बनती है इंडिया की।
देखिए बात पता क्या है, एक जाता है इंडिया के पास, एक आता है।
ये हकीकत बात है।
अभी अक्षर पटेल हैं, अक्षर पटेल की अभी परफॉर्मेंसेस वैसी नहीं आ रही, पर अक्षर पटेल तैयार हो रहे हैं। अश्विन ज्यादा से ज्यादा तीन साल और खेल लेंगे।
इनके बाद कुलदीप भी है,
कुलदीप यादव इनके पास है। एक दफा की बात है, रमीज राजा साहब ने पाकिस्तान में बैठ के कहा था कि मुझे कुलदीप यादव जैसे तीन दो बॉलर मिल जाएं, एक मुझे दो मुझे प्लेइंग इलेवन में और एक मेरे बेंच स्ट्रेंथ पे, मैं दुनिया क्रिकेट में राज करूंगा।
लेकिन उसके साथ बहुत ज्यादती हो रही है,
कुलदीप यादव उस टाइप ऑफ बॉलर है। और हकीकत बात है, दो हज़ार उन्नीस के वर्ल्ड कप में जो उन्होंने बाबर आजम को आउट किया था ना, वैसा आउट आज तक के बाबर आजम को कोई नहीं कर सका।
लेकिन उसके साथ कितना गलत कर रही है बी सी सी आई, कितना गलत कर रही है इंडिया और पाकिस्तान में टैलेंट की वाकई कदर नहीं है।
देखें इंडिया में नाइंसाफी होती है। इस वक्त अश्विन से भी ऊपर का बॉलर मैं रेट करता हूँ कुलदीप यादव को।
तो अबे जद्दू से ज्यादा है भाई।
अश्विन बिल्कुल, देखें अश्विन की बात पता है क्या है, अश्विन कंसिस्टेंट खेल रहे हैं, अश्विन को प्रॉपर चांस मिलता है, इस वजह से अश्विन परफॉर्म करते हैं।
हम्म
और उस बंदे को जब जब चांस मिला वो परफॉर्म देने के बाद मैन ऑफ the match बनने के बाद भी टीम से ड्रॉप हो जाता है। तो ये हाल है, ये पाकिस्तान और इंडिया में दोनों में सेम है भाई। और इंडिया की बात करें, आज इंडिया ने दस ओवर में एक छत्तीस रन पे आज डे ऑफ हुआ है। कल देखते हैं इंडिया की क्या परफॉर्मेंसेस होगी।
परफॉर्मेंस है।
सब जो I P L की खबर आ रही है, टिकट्स अनाउंस कर दी गई है, पाकिस्तान से मिलती जुलती कहानी है।
देखो पहले I P L की जो टिकट्स के बाद की बात करेंगे, लेकिन जो वो वुमेन वाला सीन है वो मजेदार है, पहले पहले उस पर बात करेंगे।
वो भी वुमेन I P L में, I P L women's I P L चल रही है, वहां पे कमेंटेटर डब्ल्यू पी एल चल रहा है, विमेंस प्रीमियर लीग।
डब्ल्यू पी एल चल रहा है,
वहां की कहानी ऐसी है कि एक विमेन प्लेयर ने कैच ड्रॉप किया तो कमेंटेटर से हंसते हुए लफ्जों में निकल गया हा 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 विमेन।
वुमेन।
तो इस बात पे उस बंदे को बैन कर दिया।
<laughs>
तो यार मुझे समझ में नहीं आया क्यों बैन करा है, एक बात है।
यार वो उनको मीम्स याद आ गई, वो जो आप देख देखते होगे G T A Vice City जो गेम है, हा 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 वुमेन, तो ये वो सीन हो गया है।
हाँ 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 वुमेन देखें, बैन नहीं करना चाहिए था सब। अगर आप आपको लग रहा है कि इस पर रेसिज्म हो रहा है,
देखो अगर उन्होंने जानबूझ के किया है तो बैंड सही किया, लेकिन अगर उन एक हंसी आती है, देखो मैन भी जब कैच छोड़ता है ना आसान सा कैच, तो एक हंसी खुद ब खुद निकलती है कमेंटेटर की,
देखें छूट जाती है बिल्कुल। डोली के छोड़ा यार, अगर उस पर कमेंटेटर हंसे ना तो और क्या करेगा।
तो बस
अब वहां पे साइमन डुल बैठ के बाबर आजम पे तनकीद कर रहे होते हैं और इस तरीके की तनकीद कर रहे होते हैं, कमेंटेटर ये करेगा भाई, उसका काम क्या यही है, आवाम को एंजॉय करवाना और आवाम के लिए थोड़ा सा कुछ नया लाना है।
बस खैर गलत है।
अगर हाँ वुमेन बाकी यार मेरे को वाकई में बहुत अच्छी आई थी उस पर।
वुमेन्स वुमेन्स <laughs> वुमेन्स। चलो
सब टिकट्स का बताओ,
टिकट्स का तो काफी फराज हेवी अमाउंट इंडिया के हिसाब से मैं समझता हूँ। ओपनिंग जो है अहमदाबाद में जो खेले जाएगी, नरेंद्र मोदी क्रिकेट stadium में जो ओपनिंग होने वाली है I P L की, वो मैं I think Gurja हाँ C S के धोनी की टीम है और अपने पांडु की, तो ये दोनों टीमें आमने सामने होगी ओपनिंग में।
Cricket stadium, Gujarat Titans versus C S K, Pandu की टीम
उसमें टिकट जो सबसे कम रखी गई है इंडियन रुपीस आठ सौ रुपये और पाकिस्तानी रुपीस सत्ताईस सौ छप्पन रुपये बनते हैं,
बहुत है वहां पे बिल्कुल। और जो हैवी टिकट है वो साढ़े चार हजार रुपये का है और पाकिस्तानी रुपीस में समथिंग बारह हजार को टच कर रहा है।
पंद्रह हजार तीन सौ नब्बे।
हमारी करेंसी कितनी डाउन हो गई यार इंडिया से।
जब आपको पता नहीं है तो बोलते क्यों हो फिर, मारूं अभी।
देखो अब उम्मीद नहीं हो रही ना यार सऊद, हमारी करेंसी इतनी नीचे गिर रही है। कुछ दिन पहले तक के ढाई रुपए थी, आज तीन रुपए बयालीस पैसे हो गई है। तो इंडिया हमसे ऊपर जा रहा है,
देखो ऐसे ही होगा इंडिया, क्या आपका मुल्क जब नीचे जाएगा तो आप इंडिया ऊपर नहीं जा रहा, मैं बताऊं आपका मुल्क नीचे जा रहा है, इंडिया वही है।
हमारा मुल्क नीचे जा रहा है
इंडिया तरक्की कर चुका है पहले ही। आप इंडिया पे सौ साल भी लगा दो तो उनका मुकाबला नहीं कर सकते। फराज उनके पास इतनी ऑनलाइन ऐप्स है, इतना तरीका है उनके पास कमाने का, आपके मुल्क में कोई ऐप्स चलती नहीं है।
यार। आबादी भी ज़्यादा है, मेरी जान की टोटे आबादी भी ज़्यादा है।
आबादी के साथ ठीक है, आपके मुल्क में एल ओ जो ऐप्स है, ऐप से आप कमा सको घर बैठे, वो तो सिस्टम ही नहीं है।
चलें वो तो अब जो भी है यार, फ्लोट है यहाँ पे, तो हकीकत बात है, एक दूसरे से पैसा खींचने में माहिर है यहाँ वाले।
यहाँ पे फ्रॉड है बस। इंडिया में बहुत है, बहुत प्रमोट करते हैं,
बिल्कुल साउथ I P L जब आएगी इंशाल्लाह I P L को बिल्कुल ऐसी प्रमोट करेंगे जैसे हम यहाँ पे पी एस एल को कर रहे हैं।
पी एस एल को करते हैं।
चलिए हम आपसे चाहेंगे ज़्यादा cricketsecrickettak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो पोस्ट का नोटिफिकेशन आता आ जाए। अल्लाह हाफ़िज़।